तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं क्या 12th की क्लास PCM से पास करने के बाद क्या BPT का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे BPT Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई Students का दोस्तों ये डाउट होता है कि can I do BPT course after 12th PCM, यानी 12th की क्लास क्या PCM से पास करने के बाद क्या BPT का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, जी नहीं, आप 12th की क्लास PCM से पास करने के बाद आप जो BPT का जो कोर्स है उसे आप नहीं कर सकते। अगर मैं आपसे BPT Course का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे मैं डिस्कस करूं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दोस्तों यह कहता है कि आपको जो 12th की क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की क्लास आपको पीसीबी के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी। पीसीबी के सब्जेक्ट होते हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, जो कि आप इन सब्जेक्ट्स को 11th और 12th की क्लास में आप स्टडी करते हो। तो 12th की क्लास को पास करने के बाद आपको इस कोर्स में एडमिशन मिल जाएगा। और अगर मैं आपसे BPT Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो BPT का मतलब होता है बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी, जो कि एक 4 वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BPT Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।